Hello friends, this is AP. Welcome back to my YouTube channel A P Sir'ENGLISH. Friends, एक गुड न्यूज़ है, इसलिए शेयर करने आ गया। आप सभी को पता होगा कि SSC ने अपना 2022 के लिए कैलेंडर जारी किया है, जिसमें वो CGL, CHSL, MTS और DELHI POLICE और SSC GD जैसे एग्ज़ाम्स के लिए नोटिफिकेशन जारी करेगा। ये कब जारी होंगी, इसके लिए नोटिफिकेशन, ये इसके लिए एक, अ, कैलेंडर जारी हुआ है SSC ने। आप सभी लोग चेक कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या फिर सरकारी रिजल्ट पर भी देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात और सबसे अच्छी बात ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों का 2020 वाले प्री में SSC का जो 2020 वाला हुआ था एग्ज़ाम, उसमें प्री नहीं हो पाया है या फिर अच्छे नंबर नहीं है प्री में और उनको लग रहा है कि मेंस में ये दिक्कत करेगा, तो आगे के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं अपना, और अपने ग्रे पॉइंट्स जो हैं उनके भी जो वीक एरिया है उनको फाइंड करें और उन पे कहाँ गलती हो रही है उन पे फोकस करें। और सबसे बड़ी बात है कि अपना सिलेबस अच्छे से कंप्लीट करो। सबसे पहले यही होना चाहिए कि अपना सिलेबस जो भी SSC का है वो सबसे पहले उसको अच्छे से कंप्लीट करो, फिर उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करो और साथ ही साथ सेल्फ मोटिवेटेड रहो। इन सबको चीज़ को लेकर आप तैयारी करो, बिल्कुल आपका क्वालिफाई हो जाएगा। तो कैलेंडर देख लेते हैं, बहुत ही अच्छी बात है, खुशी की बात है। सीजीएल के लिए जो कैलेंडर जारी हुआ है वो सीजीएल का जो एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम होगा अप्रैल 2022 में और इसके लिए जो नोटिफिकेशन डेट है वो 23 दिसंबर 2021 को आ जाएगी, यानी नेक्स्ट वीक में ही इसकी फॉर्म आ जाएंगे। इसकी इसकी जो लास्ट डेट होगी 23 जनवरी 2022 में होगी। बहुत ही अच्छी बात है कि अगले ही वीक में सीजीएल का फॉर्म आ रहा है और आप सभी लोग फॉर्म फिल करके तैयारी करना शुरू कर देंगे। अच्छा टाइम है अप्रैल के लिए। अप्रैल में एग्ज़ाम होगा 2022 में, काफ़ी दिन आपको काफ़ी टाइम मिल गया है। CHSL के लिए भी अच्छी न्यूज़ है, एक जनवरी, एक, सॉरी, एक फरवरी को नोटिफिकेशन आ जाएगी। अभी ऐसे ही MTS के लिए भी 22 मार्च को नोटिफिकेशन आ जाएगा। सिलेक्शन पोस्ट का भी एग्ज़ाम की डेट होना, एग्ज़ाम होना है और नेक्स्ट एग्ज़ाम नोटिफिकेशन 10 मई को आ जाएगी, ये भी अच्छी बात है। DELHI POLICE के लिए है और अभी DELHI POLICE कांस्टेबल के लिए, ड्राइवर एग्ज़ाम्स के लिए है। सबसे बड़ी बात है यहाँ पर इन्होंने SSC GD के लिए भी कैलेंडर जारी किया है, जो कि हालांकि 2023 में आएगा, 2023 में आएगा, 9 जनवरी 2023 में आएगा, लेकिन कैलेंडर जारी हुआ है, ये अच्छी बात है। STENOGRAPHER के लिए भी 5 दिसंबर 2022 में आएगा कैलेंडर। तो अभी STENOGRAPHER का एग्ज़ाम हुआ है, उसका रिजल्ट आना बाकी है। तो जो भी एग्ज़ाम्स हैं, जैसे सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा एग्ज़ाम इसका SSC का जो होता है वो सीजीएल का ही होता है। उसके लिए अच्छी बात है कि इन्होंने 23 दिसंबर को अपना नोटिफिकेशन जारी होने को बताया है। तो 23 दिसंबर बहुत ही नज़दीक है, आज ज़्यादा दिन टाइम नहीं बचा है। तो अपना तैयारी करें, स्टार्ट करें। और मैं बार-बार कहता हूं कि अपने ग्रे पॉइंट्स जो हैं, अपने ग्रे पॉइंट्स हैं उनको फाइंड करें, वीक एरिया को फाइंड करें, कहाँ पर गलती हो रही है इंग्लिश में।